नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, नई दिल्ली से बहुत बड़ी खबर आ रही है, कर्मचारी पेंशन के लिए दो बड़े तोहफे और मिल सकते हैं। जनवरी 2023 में तीन प्रतिशत या चार प्रतिशत DA बढ़ोतरी के साथ 18 महीने के एरियर पर बड़ी खबर है। तो समस्त प्रकार के कर्मचारी जरूर देखें, क्योंकि केंद्र में यदि अठारह महीने का DA एरियर दिया जाता है तो राज्य सरकार को भी देना पड़ेगा। विस्तार जानेंगे दोस्तों, आप लास्ट देखो और इस पर अपने विचार लिखें। आगे भी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमसे जुड़ें, सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस करके। केंद्र सरकार द्वारा सेवंथ पे कमीशन कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में चार फीसद की बम्पर वृद्धि की गई। वहीं कई राज्य सरकार द्वारा भी अपने कर्मचारियों के DA में लगातार इजाफा किया जा रहा है। इसी बीच केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन को जल्द ही दो बड़े तोहफे मिल सकते हैं। नए साल यानी कि 2023 में एक बार फिर से उनके महँगाई भत्ते में वृद्धि की जा सकती है। अगस्त एआईसीपीआई इंडेक्स के, के जारी आंकड़ों के मुताबिक इसमें जीरो दशमलव तीन अंक की वृद्धि रिकॉर्ड की गई है। इसके बाद आंकड़ा एक सौ तीस दशमलव दो पहुंच गया। ऐसे में महँगाई भत्ते में तीन से चार फीसदी की वृद्धि का अनुमान जताया गया है। बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा DA को बढ़ाकर अड़तीस फीसदी किया गया। वहीं जारी एआईसीपीआई के आखिरी के मुताबिक महँगाई वित्तीय फिर से जनवरी 2023 में तीन फीसदी वृद्धि देखने को मिल सकती है। यदि ऐसा होता तो कर्मचारियों के महँगाई भत्ते का आंकड़ा बढ़कर इकतालीस प्रतिशत हो जाएगा। केंद्र सरकार साल में दो बार केंद्रीय कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में इजाफा करती है। प्रत्येक छः महीने पर महँगाई भत्ते में वृद्धि रिकॉर्ड की जाती है। वहीं यह आंकड़ा एआईसीपीआई के आंकड़े पर निर्भर करता है। वहीं लेबर मिनिस्ट्री के तरफ से जारी आंकड़े के मुताबिक कर्मचारियों के महँगाई भत्ते में जनवरी 2023 में तीन फीसदी की वृद्धि का अनुमान है। हालाँकि पिछले साल की तरह इस साल भी इसकी घोषणा मार्च 2023 तक होने की संभावना जताई गई है। फिलहाल इसके लिए किसी भी तरह की आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। साथ ही माना जा रहा है कि DA में इकतालीस फीसद का इजाफा होगा। वहीं इसका लाभ पचास लाख कर्मचारी और सहित पैंसठ लाख पेंशनर को भी मिलेगा। इसके अलावा कर्मचारी को 18 महीने के DA एरियर पर भी बड़ा फैसला हो सकता है। ताज़ा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 18 महीने के बगैर DA एरियर पर जल्द बड़ा फैसला देखने को मिलेगा। नेशनल काउंसिल के सचिव द्वारा कैबिनेट सचिव और नेशनल काउंसिल के अध्यक्ष को एक पत्र लिखा है, जिसमें नवंबर में एक महत्वपूर्ण मीटिंग होनी है। ऐसे में यदि 18 महीने का बकाया एरियर पर फैसला आता है तो कर्मचारी खाते में दो लाख रुपए तक का इजाफा देखने को मिलेगा। बता दें कि केंद्रीय कर्मचारी को 1 जुलाई 2020 से 1 जनवरी 2021 तक के महँगाई भत्ते के एरियर का भुगतान होना है। हालाँकि इस संबंध में जेसीएम के चेयरमैन को पत्र लिखा गया, जिसमें 18 महीने के बकाया एरियर के भुगतान की मांग की गई थी। इस संबंध में वित्त मंत्रालय के डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ट्रेनिंग विभाग सहित विभाग के अधिकारियों की संयुक्त सलाहकार तंत्र की बैठक हो सकती है, जिसमें बकाया DA एरियर के भुगतान पर भी बड़ा विचार हो सकता है। केंद्रीय कर्मचारियों एक बार में दो लाख का भुगतान न कर एक मुश्त किस्त के रूप में डेढ़ लाख रुपए तक देने की बात सामने आ रही है। हालाँकि अभी भी किसी भी तरह की आधिकारिक पुष्टि इसकी।